Welcome back guys another video. दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं स्मार्टफोन के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारे इंडिया में मैक्सिमम लोग phone को यूज़ करते हैं और शायद आप ये भी जानते होंगे कि हमारे इंडिया में लाखों करोड़ों phone की चोरी डेली होती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपका भी phone चोरी हो जाए तो आपको ऐसा क्या करना चाहिए कि आपका जो phone चोरी हुआ है वो जस्ट लाइक एक डब्बा बन जाए, मतलब वो किसी भी काम का ना रहे। मान लीजिए अगर आपका जिसने phone चोरी किया है और वो किसी मोबाइल शॉप पर जाकर उस phone का लॉक तोड़ देता है और उसका सिम निकाल कर अपना सिम डालता है, फिर भी वो phone किसी भी काम का ना रहे, वो सिर्फ जस्ट एक डब्बा बन जाए, वो एकदम बेकार phone बन जाए। ऐसा आपको क्या करना है आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ आज की वीडियो में। तो दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही कंटेंट हमेशा बनाता रहता हूँ जो आपको हेल्प करते रहेंगे। चलिए दोस्तों हम लोग चलते हैं हमारे मोबाइल की स्क्रीन पर और देख लेते हैं हमको क्या करना है जिससे कि हमारा स्मार्टफोन जो चोरी हुआ है वो एकदम डब्बा बन जाए और जिसने phone को चुराया है उसको मिले ठेंगा। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं हमारे मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहले आपको अपने phone में कोई भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। दोस्तों ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको गूगल पर टाइप करना है CEIR। दोस्तों CEIR के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए यहाँ पर बहुत से ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। आपको ये फर्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना। गाइस जैसे आप CEIR के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने इंडियन गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आप इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे ऊपर तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर मेन तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। नंबर एक पर जो रेड कलर में है वो है block stolen and lost mobile, मतलब आपका जो phone चोरी हो जाता है तो उसके रिगार्डिंग ये है। आप देखिए दूसरे नंबर पर ग्रीन कलर में दिया हुआ है अनब्लॉक फाउंड मोबाइल। मान लीजिए अगर आपका phone जो आपने ब्लॉक कर दिया था वो किसी के काम का नहीं है और अब वो phone आपको फिर से रिटर्न मिल जाता है तो फिर से आप उस phone को क्या है अनलॉक करवा सकते हैं, आप कर सकते हैं। इसके लिए ये दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है। आप देखिए थर्ड ऑप्शन दिया हुआ है चेक रिक्वेस्ट। दोस्तों जैसा कि अभी हम लोग यहाँ पर रिक्वेस्ट डाल के अपने phone को पूरी तरीके से डब्बा बना देंगे तो उसका स्टेटस क्या है वो देखने के लिए हम यहाँ पर चेक कर सकते हैं हमारा स्टेटस। तो हमको क्या करना है दोस्तों, हमारा जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है जो कि रेड कलर में दिया हुआ है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो गाइस नया पेज ओपन होने के बाद आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। आपको इसको ऊपर की तरफ थोड़ा स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करने के बाद आप देखिए यहाँ पर फर्स्ट हमको क्या इन्फॉर्मेशन मांगी गई है, डिवाइस इन्फॉर्मेशन। तो आप जैसा कि जानते हैं कि हमारे स्मार्टफोन में दो सिम यूज़ किए जाते हैं, मतलब दो स्लॉट दिए रहते हैं। अगर आपने उसमें एक सिम यूज़ किया है तो आप अपना एक ही मोबाइल नंबर डाल दें और अगर दोनों आपने यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर दोनों मोबाइल नंबर अपना फिल कर दें, ठीक है। उसके बाद देखिए I M E I number. I M E I number दोस्तों क्या होता है, जो कि हमारा सिम वन या सिम टू जितने भी हमारे phone में सिम यूज होते हैं उनका I M E I number अलग अलग होता है। तो आपको दोनों यहाँ पर फिल कर देना है। मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, अगर आपको I M E I number आपका नहीं पता है तो आपको क्या करना है, अपना जो मोबाइल का डब्बा है उस पर या फिर आपके बिल पर या फिर आपको इसके कुछ कोड होते हैं आप उसको ही फिल करके अपना I M E I number निकाल सकते हैं। तो आपको यहाँ पर ये फिल कर देना है सिम वन का और सिम टू का। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको फिल करना है डिवाइस ब्रांड, यानी आपका कौन सा कंपनी का मोबाइल है, सैमसंग है, ओप्पो है या नोकिया है, iphone है, कोई भी है, तो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद आपका डिवाइस का मॉडल, कौन सा मॉडल है, मानिए सैमसंग गैलेक्सी ए थर्टी एस है या फिर ओप्पो के टेन है, जो भी आपका phone का ये है डिवाइस मॉडल, आपको यहाँ पर फिल कर देना। उसके बाद यहाँ पर अपना देखिए यहाँ पर मांगा गया है परचेज इनवॉइस, आपका जो mobile का बिल है वो यहाँ पर आपको अपलोड कर देना, अगर है तो, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। उसके बाद आपको इसको फिर थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। अब यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर मांगा गई है लॉस्ट इन्फॉर्मेशन, मतलब आपका phone कहाँ पर लॉस्ट हुआ, किस डेट को लॉस्ट हुआ, ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर फिल करनी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको लॉस्ट डेट यानी लॉस्ट डेट और टाइम यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपका सेलेक्ट स्टेट, कौन सा स्टेट में आपका phone chori हुआ वो सेलेक्ट करना है यहाँ पर। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर पुलिस स्टेशन सेलेक्ट करना है और कंप्लेंट नंबर। अब ये देखिए यहाँ पर इम्पोर्टेंट चीज़ है, आपको यहाँ पर ध्यान देना है। जैसा कि अगर आप पढ़े लिखे हैं, आपको इस चीज़ का नॉलेज है कि अगर आपका phone chori हो जाए, अगर आपको उस phone को नहीं भी ढूंढना, उसको नहीं भी डब्बा बनाना है, फिर भी आपको क्या है, जैसे ही आपका phone chori होता है आपको तुरंत पुलिस स्टेशन जाकर उसकी एफआईआर दर्ज करानी है कि मेरा phone, एक कंप्लेंट दर्ज करानी है, सॉरी, कि मेरा phone chori हो गया है सर, एक कंप्लेंट आपको डाल देनी है। कंप्लेंट डालने से क्या होगा दोस्तों, क्योंकि आजकल बहुत ही ज़्यादा फर्जीवाड़ा चल रहा है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही हैं, बहुत ज़्यादा phone chori हो रहे हैं रेलवे स्टेशन से, बड़ी बड़ी सिटी में, हमेशा दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, हर जगह से phone chori होते रहते हैं। तो आपको तुरंत अपना एक कंप्लेंट कर देना है और उसकी कंप्लेंट कॉपी अपने पास रख लेनी है और आपको यहाँ पर उसको अपलोड कर देना है। देखिए, है ना। अब उसके बाद यहाँ पर मांगा गया है, है ना, mobile owner detail. Mobile owner detail में दोस्तों आपको देखिए सारी डिटेल यहाँ पर फिल कर देनी है। देखिए ओनर नेम यानी मेरा जो नाम है राजीव कुमार या राजीव कुमार राठौर जो भी है यहाँ पर फिल कर दूंगा, अपना एड्रेस फिल कर दूंगा, यहाँ पर आइडेंटिटी प्रूफ अपना जो भी है आधार कार्ड या जो भी मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लूँगा और यहाँ पर अपना चूज़ फाइल करके उसको अपलोड कर दूंगा। अब यहाँ पे देखिए आइडेंटिटी नंबर, मान लीजिए आधार कार्ड का जो नंबर है आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं और अपना ईमेल आईडी फिल कर सकते हैं। ईमेल आईडी फिल करने के बाद आप देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, ये जो कैप्चा दिया हुआ है दोस्तों, इस कैप्चा को आपको इसके अंदर फिल कर देना है और यहाँ पर अपना mobile नंबर डाल देना है। उसके बाद गेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एक ओटीपी आएगा, उसको आप फिल करने के बाद यहाँ पर टिक मार्क करके ये देखिए यहाँ पर सबमिट का निशान है, आप यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर दें, आपकी जो कंप्लेंट है आपकी सबमिट हो जाएगी और आपका जो mobile फ़ोन है वो एक डब्बा बना दिया जाएगा, वो किसी के भी काम का नहीं रहेगा जब तक कि आपका phone आपको रिटर्न नहीं मिल जाता है। ये जो वेबसाइट है दोस्तों बहुत ही कमाल की वेबसाइट है, इसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे आपको मिलने वाले हैं अगर आपको इसके बारे में नॉलेज है तो। दोस्तों रिक्वेस्ट सबमिट करने के बाद आपको फिर से बैक आने के बाद यही इंटरफेस में आ जाना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था, आपको अपना रिक्वेस्ट यहाँ पर चेक कर लेना है कि मेरा रिक्वेस्ट जो मैंने सबमिट किया था वो अपडेट हो चुकी है या नहीं। अगर वो अपडेट हो गई होगी तो आपका phone डब्बा बन चुका होगा और हो सकता है बहुत जल्दी ही आपका phone आपको रिटर्न मिल जाए, क्योंकि जब वो phone किसी के यूज़ का नहीं रहेगा तो वो phone जल्दी से जल्दी आपको रिटर्न होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है और ना ही आपके साथ कोई फ्रॉड हो सकता है उस mobile के थ्रू। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी कंटेंट हमेशा बनाता रहता हूँ। Thanks for watching friends, take care.